अभी हम पढ़ना लें Amorphous Solid ठीक है तो मैं टॉपिक का नाम लिख देता हूँ Amorphous Solid देखें मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ कि Amorphous Solid जो है इसमें जो वर्ड है इसका Amorphous ठीक है इसी का मतलब होता है No-form क्या होता है इसका मतलब? No-form मतलब इसका कोई structure है ही नहीं structure ही नहीं मतलब इसका जो pattern है वो कैसा रहेंगा? irregular shape रहेंगा चलो एक point हमारा consider हो गया second बोलते हैं अब कैसा यह irregular shape है? अब no form बोल रहा है मतलब इसका हम क्या बोलते हैं pseudo solid pseudo solid यह आप समधिने के लिए बोल सकते हो false solid यह हमने समधिने के लिए बोला पर standard language में आप उसे pseudo solid लिए यह हमने समधिने के लिए बोला मतलब नकली वाला solid और जो crystalline था हो कैसा है असली वाला third point क्या बोलेंगे हम अब देखो अगर हम इसे cleavage property बोलते हैं cleavage property मतलब एक हमने amorphous का material लिया या substance लिया उसे cut किया अब देखे crystal line में तो closely pack थे molecule तो उसका कैसा smooth cut बट जैसे ही वो amorphous में चले गए उसकी property क्या हो जाएंगी मतलब cutने के बाद कैसा दिखेंगा वो irregular type का दिखेंगा and smooth दिखेंगा का नहीं तो उसे हम बोलते हैं and rough irregular तो दिखेंगा यह और कैसा दिखेंगा rough दिखेंगा ठीक है अब जो amorphous है उसमें ऐसा molecular है जिसमें close the pack नहीं है मतलब कुछ हमें उसका fix अधा पता नहीं है मतलब इसे हम क्या बोल देंगे they do not have definite melting point बोल देंगे और उसको heat of fusion भी एक है and no heat of fusion देखें यह point को मैं discuss करना जाऊंगा मैं क्या बोल रहा उसको definite melting point नहीं है माल लेटें एक plastic है एक plastic हमने जला दिया जलाने का यह उसे melt करने है पिखलाने का उसी type का दूसरा plastic है वो कम temperature पे पिखल जा मतलब इसमें fix नहीं है कि यह temperature पे ही melt हो ठीक है इसमें fix नहीं है इसलिए हमने का बोल देखें उसे they do not have specific they do not have specific melting point यह एक वर्ड लिख देना specific so that कि आपका answer का value बढ़ जो ठीक है अब एक last property और हम देखते हैं कि जिसे हम बोलते हैं isotropic property का बोलते हैं isotropic property अब देखें isotropic property में क्या है पहले यह है छोटा सा मतलब और एक property हम लिख सकते हैं हाँ पे six number का यह कैसा है short range order कैसा है short range order मतलब तो इसका molecule रहेंगा कैसा रहेंगा short range order तो isotropic मतलब क्या बता है हमने कि इसका कोई भी direction से गिनो इसका shape कैसा रहेंगा same मतलब एक जैसा रहेंगा इसलिए इसे an isotropic नहीं बोलेंगे इसे क्या बोलेंगा हम isotropic रहेंगे idea आपको MRF solid के बारे में हमने क्या पड़ा धान रहेंगा आपको ठीक है thank you everyone for watching my video isolated tops पुर आपको वीडियो साहिए like किजे, share किजे, comment किजे and one more thing subscribe भीजे हमार चानल को personal return thank you